आज के लेक्चर में हम जानने वाले हैं biodiversity hotspots के बारे में। सो, स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। पहले ये जानेंगे कि इस वर्ड को कॉइन किसने किया था, दिया किसने था ये वर्ड। कौन सा वर्ड? Biodiversity hotspot. इसको हिंदी में बोलेंगे जैव विविधता हॉटस्पॉट या बोल सकते हैं जैव विविधता तप्त स्थल। So British biologist Norman Myers, ठीक है ना, ये हैं ब्रिटिश बायोलॉजिस्ट, ठीक है, इन्होंने इस वर्ड को कॉइन किया था। आप किस लोकेशन को इन्होंने biodiversity hotspot कहा वो आगे लिखा है। As a biogeographic region characterized by both exceptional level of plant endemism and by serious level of habitat loss. इन्होंने देखा कि पूरी पृथ्वी पर ऐसी कई लोकेशन है जहां पर endemic प्लांट्स बहुत ही पाए जाते हैं, बोले तो स्थानिक प्रजातियां पौधों की बहुत ही ज्यादा हैं, ठीक है। स्थानिक का मतलब क्या होता है कि मान लो ये पूरी पृथ्वी है और यहाँ पर कुछ ऐसे प्लांट पाए जाते हैं जो पूरी पृथ्वी पर और कहीं नहीं पाए जाते, उन्हें ही बोलेंगे endemic species, ठीक है। और इसी कॉन्सेप्ट को बोलते हैं endemism. Endemism पर वीडियो सेम प्लेलिस्ट पर अवेलेबल है, ठीक है। सो, इन्होंने देखा कि ऐसी लोकेशन है जहां पर exceptional level of plant endemism है। मान लो ये लोकेशन है जहां पर endemic प्लांट्स बहुत पाए जा रहे हैं, साथ में हुआ क्या है, serious level of habitat loss. आसपास कुछ ऐसी एक्टिविटीज होती रही जहां पर यहाँ पर बहुत सारा habitat loss हो चुका है, यानी कि वो जो endemic species है वो भी खतरे में आ चुकी हैं। तो ऐसी लोकेशन को बोला गया इन्होंने क्या, biodiversity hotspot. इन्होंने सिर्फ इतना बोला था, लेकिन आगे चलकर इस कॉन्सेप्ट को अपनाया और आगे बढ़ाया किसने, कंजर्वेशनल, Conservation International ने, सीआई ने, ठीक है ना। So Conservation International adopted Myers hotspot in 1996। इसको दिया गया था इस वर्ड को 1988 में और इसको आगे बढ़ाया गया 1996 में। The organisation made the decision to undertake a reassessment of hotspot concept, ठीक है ना। इन्होंने इस कॉन्सेप्ट को रीअसेस किया क्योंकि अब इनको ऐसे, अ, लोकेशंस को डिक्लेयर करना था, उनको कंजर्व करना था, तो कुल मिला के इस वर्ड को थोड़ा और रिसर्च की इस वर्ड पे। आगे समझते हैं। तो अगर आपको लिखना पड़ जाए कि क्या होते हैं biodiversity hotspot, तो आप तीन पॉइंट में आप बेसिक यानी डेफिनेशन लिख सकते हैं। So biodiversity hotspot are regions with high species diversity and a large number of unique and endangered species. यहाँ पर थोड़ा अंतर है, जो Norman Myers का जो कॉन्सेप्ट था वहां पर प्लांट ही प्लांट सिर्फ शामिल थे, लेकिन यहाँ पर आप क्या हो गया, सब कुछ स्पीसीज diversity होनी चाहिए। यानी biodiversity hotspot उसे कहेंगे जहां पर स्पीसीज diversity बहुत हो। वो स्पीसीज diversity प्लांट्स की भी हो सकती है, एनिमल्स की भी हो सकती है, ठीक है। साथ में large number of unique and endangered species, unique हो सकती हैं तो endemism क्या है, endemic species जो स्थानिक प्रजातियां होती हैं वो यूनिक होती हैं, और भी बहुत सारी जो प्रजातियां हैं वो वहां पाई जाती हैं, साथ में वो कैसी हों, इंडेंजर्ड भी हो चुकी हों। अगर वहां पर कुछ ऐसी भी स्पीसीज पाई जाती हैं जो इंडेंजर्ड हो चुकी हैं, तो अगर ये सारी क्या बोलते हैं कंडीशंस हैं तो उन्हें क्या बोल सकते हैं, biodiversity hotspot. They are characterized by high level of endemic species found nowhere else in the world. ठीक है, यानी कि जो नॉर्मन मेयर का कॉन्सेप्ट था वो भी इसमें इंप्लीमेंट किया गया कि वहां पर endemic species भी बहुत ज्यादा पाई जाती हों। Hotspot are typically located in areas with favourable environment condition. देखो ढेर सारी biodiversity कहाँ पाई जाएगी, अब रेगिस्तान में तो पाई नहीं जाएगी, जहां पर जो इन्वायरमेंटल कंडीशन होंगी, ठीक है ना, फेवरेबल होंगी, वहीं पर तो पाई जाएंगी। तो फेवरेबल कहाँ होती हैं, उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन बोले तो रेन फॉरेस्ट में, coral reef में, या फिर coastal region. Coastal region में क्या होता है, एक इकोटोन होता है जहां पर लैंड और सी, ठीक है ना, यानी वो एक्वेटिक इकोसिस्टम और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, स्थलीय पारितंत्र व समुद्री पारितंत्र मिल रहे होते हैं, तो बनता है यहाँ पर इकोटोन। और इकोटोन में biodiversity हमेशा ज्यादा होती है कंपेयर करोगे आसपास के इकोसिस्टम से। तो, तो ये जो biodiversity hotspot वहां पाए जाते हैं जहां पर फेवरेबल कंडीशंस होती हैं, ये आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं। अब हम आगे समझते हैं। Conservation International जब किसी भी एरिया को हॉटस्पॉट डिक्लेयर करता है तो ये दो कंडीशन चेक करता है। पहला, it must, must contain at least 1500 species of vascular plant, ठीक है ना, यानी कि उस लोकेशन पर कम से कम 1500 स्पीसीज होनी चाहिए वैस्कुलर प्लांट की एज ए endemic, ठीक है, यानी कि जो और कहीं भी ना पाई जाती हो, यानी ये मान लो पूरी पृथ्वी है, यहां पर देखा गया कि हजार स्पीसीज हैं, कैसी हैं, जो endemic हैं, ठीक है, या 1500 स्पीसीज ऐसी हैं प्लांट की जो endemic हैं और ये पूरी पृथ्वी पर ये प्लांट कहीं नहीं पाए जाते हैं, तो उसको डिक्लेयर किया जा सकता है क्या, biodiversity hotspot, ठीक है। तो यहाँ पर एक कंडीशन है कि अगर 1500 स्पीसीज यानी 1500 स्पीसीज ऑफ वैस्कुलर प्लांट बोले तो 0.5% ऑफ वर्ल्ड टोटल, ठीक है, which is to say that it must have high percentage of plant life found nowhere else on the planet। यानी ऐसी पृथ्वी पर का कोई भी लोकेशन जहां पर प्लांट की endemic species बहुत ही ज्यादा हैं, ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे, biodiversity hotspot. So hotspot in other word is irreplaceable, ठीक है ना। चूंकि अब यहाँ पे मान लो 1500 प्लांट की स्पीसीज पाई जा रही हैं जो कहीं और नहीं पाई जाती हैं, अगर इसको नुकसान हो गया तो वो 1500 की पूरी 1500 जो क्या बोलते हैं स्पीसीज नष्ट हो जाएंगी। अगर ये 1500 स्पीसीज चली जाती हैं, 1500 स्पीसीज, ठीक है ना, तो फिर क्या होगा, इनके द्वारा जो भी प्रोवाइड की जा रही होंगी इकोसिस्टम सर्विसेज वो भी हमेशा के लिए चली जाएंगी। हो सकता है इसमें बहुत सारे प्लांट ऐसे हों जो जिनकी मेडिसिनल वैल्यू हो, ठीक है ना, दवाइयाँ बनाई जाती हों। इसके अलावा एक और वही दूसरी कंडीशन जो है नॉर्मन Myers ने दी थी, It has to have lost at least 70% of original habitat, ठीक है ना। In other words it must be threatened. दो कंडीशन है, मान लो किसी लोकेशन पर बहुत सारी प्लांट स्पीसीज हैं, endemic हैं, लेकिन अगर उनके हैबिटेट को कोई नुकसान नहीं हुआ है तो अभी उनको कंजर्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वो कंजर्व्ड हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ढेर सारे प्लांट स्पीसीज पाई जा रही हैं, ठीक है, साथ में उनका habitat loss भी हो चुका है, कितना, 70% तक कम से कम एटलीस्ट, ठीक है, तो उससे क्या बोलेंगे, biodiversity hotspots. तो ये दो कंडीशन हैं जिनको आपको याद कर लेना है, ठीक है। इसके बाद स्टार्टिंग में ही 1999 में Conservation International ने पूरे विश्व में, ठीक है ना, identified 25 biodiversity hotspot in the book. उन्होंने एक बुक निकाली जिस बुक का नाम था hotspot earth biologically richest and most endangered terrestrial eco regions, ठीक है ना। यहाँ पर कुल कितने 25 biodiversity hotspot को आइडेंटिफाई किया था। ये कब? जब पहली बार ये बुक पब्लिश की गई थी, ठीक है। अब टोटल कितने हैं? 36 हैं। अब क्या है, around the world 36 areas qualify as hotspot representing just 2.5% of the earth land surface. आज पृथ्वी पर जितने भी biodiversity hotspot हैं, बोले तो कितने हैं, 36। ये पृथ्वी का कुल एरिया का 2.5%, 2.5% कवर करते हैं, ठीक है। इन एरियाज में they support more than half of the world plant species as endemic. इस पूरी वर्ल्ड में बोले तो इस पूरी पृथ्वी पर endemic प्लांट्स की आधी जो स्पीसीज हैं वो यहाँ पाई जाती हैं, ठीक है ना। And nearly 43% of bird, mammal, reptile, amphibian species are as endemic. यानी 50%, मान लो ये कोई हॉटस्पॉट एरिया है पूरी पृथ्वी का, तो यहाँ पर, ठीक है ना, टोटल कितने हैं इस तरीके से, 36 हैं। इन 36 लोकेशन में कम से कम 50% endemic प्लांट्स यहीं पाए जाते हैं और लगभग 43% endemic जो एनिमल्स हैं, ठीक है ना, और दूसरी जो फौना की जो स्पीसीज होती हैं वो पाई जाती हैं 43%। आगे चलकर 2011 में forest of the East Australian region was identified at twenty, thirty fifth biodiversity hotspot and 2016 में North American coastal plain region was identified as the 36 biodiversity hotspot. Total 36 है, 35वां ये है, 36वां ये है, ये दोनों ही इंडिया से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने biodiversity hotspot का भी बेसिक्स बताया है, ठीक है। आपको याद क्या रखना है, टोटल है 36, जो कुल लैंड का, जो पृथ्वी की पूरी भूमि है, ठीक है ना, उसको इतना कवर करते हैं। अपकमिंग वीडियो में हम अभी biodiversity hotspot के बारे में और भी जानने वाले हैं।